सब्सक्राइब कीजिए नीचे दिए गए रेड बटन से और बाद में बेल आइकन दबाएं हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल Career Gyan पर। दोस्तों, इस बार हम आपके लिए स्वास्थ्य विभाग की एक और नई भर्ती की अपडेट लेकर आए हैं। जी हाँ दोस्तों, Health Department के अंदर Staff Nurse की पोस्ट के लिए भर्ती होने जा रही है। 3838 से ज़्यादा वैकेंसीज हैं जिनके लिए आपसे आवेदन पत्र मंगाए जा रहे हैं। बारहवीं पास कैंडिडेट इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। ऑल इंडिया की वैकेंसीज हैं, सभी मेल और फीमेल कैंडिडेट्स भारत के किसी भी राज्य से इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि इस भर्ती पर आवेदन करने के लिए क्या आपका eligibility criteria होना चाहिए, कैसे आप इस भर्ती के ऑफिशियल नोटिस की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो, कैसे अप्लाई कर सकते हो और कब से कब तक अप्लाई कर सकते हो। इन सब चीज़ों की पूरी जानकारी के लिए बने रहिए इस वीडियो में अंत तक हमारे साथ। इस वीडियो को अंत तक देखने पर ही आपके सभी सवाल और डाउट्स क्लियर होंगे। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं इस भर्ती की पूरी जानकारी। Health Department यानी कि स्वास्थ्य विभाग के अंतर्गत ये भर्ती निकली है, जहां पर पोस्ट का नाम है Staff Nurse. Staff Nurse की इस पोस्ट के लिए यहाँ पर 3838 वैकेंसीज हैं जिनके लिए आपसे आवेदन पत्र मंगाए जा रहे हैं। क्वालिफिकेशन की अगर बात की जाए तो कैंडिडेट का कम से कम बारहवीं क्लास पास होना जरूरी है, प्लस उनके पास जीएनएम का डिप्लोमा या फिर बीएससी की डिग्री नर्सिंग के अंदर होनी जरूरी है इस भर्ती में पार्टिसिपेट करने के लिए। आयु सीमा यहाँ पर आपकी मिनिमम 18 साल और मैक्सिमम 45 वर्ष रखी गई है। सैलरी आपको 29,500 प्रति माह के रूप में प्रोवाइड करा दी जाएगी। एप्लीकेशन फ़ीस आपको इस भर्ती पर जमा नहीं करानी है, बिल्कुल फ्री आप आवेदन कर सकते हो। सिलेक्शन यहाँ पर आपका रिटन टेस्ट के आधार पर किया जाएगा। ऑनलाइन आप इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हो। वेबसाइट है U P dash health dot in. इस भर्ती की डेट्स की अगर बात की जाए तो इस भर्ती की सभी डेट्स जल्द ही घोषित कर दी जाएगी। अब हम आपको इस भर्ती की ऑफिशियल न्यूज़ की पूरी डिटेल दे दें। जी हाँ दोस्तों, Staff Nurse के 3838 पदों के लिए आवेदन आज से मंगाए जा रहे हैं। लोक सेवा आयोग पहली बार करेगा इस पद के लिए भर्ती। पदों की संख्या के हिसाब से सबसे बड़ी भर्तियों में शामिल हो चुकी है ये भर्ती। नर्सिंग की पढ़ाई तथा प्रशिक्षण प्राप्त करने वाले युवाओं का इंतजार खत्म हो गया है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग Staff Nurse के 3838 पदों पर भर्ती करने जा रहा है। इसका विज्ञापन बृहस्पतिवार को आयोग की वेबसाइट पर जारी कर दिया गया है। आयोग पहली बार Staff Nurse की भर्ती करेगा। इससे पहले इस पद पर विभाग के स्तर पर भर्ती होती थी, लेकिन ग्रेड पे बढ़ने के बाद आयोग से भर्ती कराने का निर्णय लिया गया है। कुल 3838 पदों में से 3390 पद महिला तथा 448 पद पुरुषों के लिए रखे गए हैं। शैक्षणिक योग्यता भी आप यहीं से चेक कर सकते हो। तो दोस्तों, ये थी स्वास्थ्य विभाग की इस भर्ती की पूरी जानकारी। इसके बाद भी दोस्तों, अगर आपको इस भर्ती के बारे में और ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आपको हमारी वेबसाइट के इस पेज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लस फर्स्ट कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, जहां पर जाकर आप डायरेक्टली इस भर्ती के ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट की पीडीएफ को ओपन करके पूरी डिटेल आप उसमें से रीड कर सकते हो। प्लस यहीं पर आपको Apply Online का लिंक भी प्रोवाइड कराया गया है, जिसके माध्यम से आप सिंपली इस भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलना। साथ ही साथ दोस्तों, अगर अब भी आपके मन में इस भर्ती से रिलेटेड कोई क्वेश्चन या क्वेरी है तो आप हमें कमेंट के जरिए पूछ सकते हैं। और अंत में दोस्तों, हमारा चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि हम डेली बेसिस पे आपके लिए ऐसी ही बिग Government Jobs की अपडेट अपने इस चैनल पर अपलोड करते हैं।